सुर स्यामन गुरु एसो समरत गुरु एसो समरत गुरु एसो समरत चीन मेले उद्रे चीन मेले उद्रे चीन मेले उद्रे चीन मेले उद्रे गुरु एन ऐसी कौन करे गुरु एसी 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 कौन करे जहां मलीहिमन ये परिख्षित जी गुरुवंदना कर रहे हैं उसी समय तट्रा भवड भगवान व्यास पुत्रों उसी समय प्रिख्वी पर विच्रण करते हुए किसी की भी चाहना न रखने वाले अप प्रगटी चिनों वाले सभाव संतुष्ट त्री बालकों से घिरे हुए और अउदुत वेशधारी भगवान व्यास अनिंदन शी शुग्रेव जी महराज उस सभावे प्रगट हो गए बोलिये शिशुग्देव जी महराज कीजे शिशुग्रेव जी महराज कीजे ये सभा मंडप मां शिशुग्रेव जी महराज प्रगट धाई गया प्रादूर भाव श्महाप्रभुजी यहां पे सुभोधनी में आज्या करते हैं कि ये जो अभवत क्रिया है ये अतिमहत्वकून है शिशुग्रेव जी महराज नो प्रादूर भाव थे ओ अने प्रादूर भाव भगवान नो थाए एक तो भगवान व्यास पुत्र एक तो भगवान व्यास जीना पुत्र छे एटले ये भगवद सुरूपज छे अने भगवान ने अन्दर जे 32 लक्षण जी छे ए 32 लक्षणों थी युक्त शिशुग्रेव जी महराज छे एटले एमना माटे भगवान शब्दनों प्रियोगु करे ओ एमनो प्रादूर भाव थे ओ तिया प्रगट तेई गया प्रुथुई उपर भ्रमण करवू आ तो केवल एक इमनी क्रिडा मात्र छे पोताना लक्षणों ने छुपावी ने राखे छे अप्रगट राखे छे अवधूत वेश्मा विच्रन करे छे केवल अने केवल एक इमनी लीला मात्र छे श्लोख मा कहवा मा आएवी विचे तम द्वया द्वयश्ट वर्ष हा सोडस वर्ष नहीं अपितू इठ्यासी वर्ष तम द्वयश्ट वर्ष यहां पे दो गुणों को बताने के लिए यह लिखा गया एक तो आयू वृद्धी के साथ बल वृद्धी लेकिन सोडस वर्ष की आयू होने पर भी शरी वृद्धी के साथ व्याप्त होने वाले काम विकारों से शुक्रेवी जी रहित हैं शुक्रेव जी में काम एवं बुढ़ाते का दोश व्याप्त नहीं था और साथ ही उनके आयू तो सोलह वर्ष की है लेकिन उनके अंदर रही हुई भक्ती उनका ग्यान मानो इठ्ञासी वर्ष जितने रुशी जितना उनके अंदर ग्यान और भक्ती उनमें समावित है इस सुन्दर उच्च आसन शुष देव जिने अपा माविव प्रशान्त मासी नम्म कुंध मेद सम्धा मुने नुरुपो भागवतो मुप्यत्य प्रणम्य मुरुद्नावह तक्रतां जने नत्वागिरा स्प्रुन्त यान्वत्र प्रशत्य आशलोपनी व्याख्यामाशी नग्षना धर्म इना लक्षनों नी बात करी। है श्री महाप्रभुजी आज्ञा करे छे के गुरुमा चार धर्म अपेक्षित्र छे। सवुथी पहला गुरुनी अंदर एक लक्षण छे पहलो धर्म छे ज्यान ज्यानी होव जोई ए ज्यान साथे ज्याननु कर्म ए बीजु लक्षण बीजु धर्म गुरुना अंदर होव जोई खाली ज्यान ने ज्याननु कर्म त्रिजु बतावियु अव्यक्रता गुरुनों तो त्रिजु लक्षण छे अने चोथु बतावियु साधन जे धर्म जे भक्ती एमने केडवी छे हवे पोताना साधनों प्रयास्ते एनु समाजनु कल्यान करे एवी भावना आ चार लक्षण गुरुना अंदर होगा छे आ शब्दों थी चार लक्षणों नी चर्चा शिष्षदेव जी नी करीश महाप्रभुजी समझावी रहा छे अने शिष्षणी अंदर चार धर्म अपेक्षित छे ध्यान दे शिष्षणों पहलो धर्म पहलो लक्षण के गुरु सन्मुक श्रद्धा साथे उपस्थित थवू समय नुसार गुरुना सन्मुक धता रहू सन्मुक ता ये शिष्षण का प्रथम लक्षण है जारे गुरु सन्मुक जाए त्यारे पूताना देहती साश्टांग डंडवत करवू ये शिष्षणों बीजो धर्म छे ये हमारे विवेक ये हमारे एटिकेट्स आपड़ा संस्कार के गुरुना सन्मुक जाए त्यारे शुव करवू जम पूरुश होए तो ये साश्टा जारे गुरुना सन्मुक जाए तो सवुथी पहला डंडवत करिये त्रीजी वस्तु बतावी के शिष्षय ने अंदर त्रीजो धर्म छे के जारे गुरुना सन्मुक थाए तो पूर्ण सावधानी राखवी जोई जोई है सावधानी ती बेसिये आपनी हाथनी मुद्रा पग नी मुद्रा सावधान होई जोई है आपना पग न देखावा जोई है लांबा पक करीना न बेसिये गणानी टेवए पग उपर पग चड़ावी ने बेसे पन जारे गुरुना सन्मुक थाई है आपना पग देखावा नो जो यावी मर्यादा और रहे लिज यह विव पश्योने अंदर विवेक नो होए तो जे मनुष्यनी अंदर विवेक नो होए तो पथि यह मनुष्य कहिए दीदीदेखेवाए आपना विवेक कोई नी निंदाये सामय नकरवी कोईना बहु वधारे वक्हान गुरु सामय नो करवा जोई ये सावधानी पिए अपने त्यां पुष्टि प्रम्प्रामा तो आम हाथ जोड़ी ने आ मुद्रा आ मुद्रा हुए छे गुरुना सन्मुख होई ये त्यार आ प्रकार्थी इतला नस्दिक जहीने पन वात न करिए कि क्यांक भूलती थू खोड़ी जाए इतले जानकार जे वेश्ण होए आम मुड़ा उपर हाथ राखी ने बात करता हुए इतली नस्दिक आपड़नों आवी जाए कि आंक भूलती आपड़ा पग लागी जाए सावधान आवता जता होए तो इमने मार गापे इमने पीठ दईने नव बेसा आपड़ा रीप विवेक छे जे आपड़े शिखवा जोई है तो सावधानी थी उभारे हुँ प्रमाद साथे नहीं सावधानी साथे उभारे हुँ अने चोथों लक्षण बताविए कि जारे गुरुदेवने कोईपन प्रकारनी प्रार्थना निवेदन करवु होए तो सवधी पेला हाथ जोडवा जोई है हाथ जोड़ी ने आपड़ी वातने प्रस्तूत करवी जोई है पांचवों लक्षण बताविए कि वानी थी पन नमस्कार करवु जिम क्रिया थी डंवत प्रणाम करया है वी ते वानी थी पन आपड़े त्याँ जेजेश्री आपड़े कही आचारे वंश जोणे सु कहीने सम्मोधन करवु सु कहवु सु ना कहवु यह सब रीत विवेक सिखने चाहिए अच्छी यह बात है तो जेजेश्री डंवत प्रणाम आपड़े जारे वेशनव वेशनव आपस्तमा मड़े तो जेशी कृष्ण कहीए जारे वेशनव गुरु देव आचारे वालकों ने मड़े आचारे वंश जने मड़े त्यारे एक गुरु ने डंवत प्रणाम कहे गणी वकद अनुभवी वेश्ण होए उलो नवा आवया होए तो पच्छी ए जैसी कृष्ण न केवाए आम न केवाए उलो विचारों नवो गणी वकद डरी जाए तो जी सामे ना अपण ए बदा कारणों समझ वाजोई ये शुकान जैसी कृष्ण न करिए आपना रीत छे विवेक के गुरु पासेती आपने आशिर्वाद नी जारे अपेक्षा राखता हुए तो जारे आपने कोई ने जैसी कृष्ण करिए त्यारे सामे वाड़ो पन आपने जैसी कृष्ण करशे अने गुरु पासेती जारे जीवने आशिरवाद नी अपेक्षा होए तो आपने कईये डंडवत प्रणाम तो ये गुरुना आशिरवाद इने मड़े अने बीजो एक भाव समझीए के जैसी कृष्ण कृष्ण नाम ए मंत्रात्मक छे अने जारे आपने जैसी कृष्ण करिये अने गुरुपन सामे जैसी कृष्ण बोले तो पची ए मंत्रनो उचार गुरुने तमे करावे ओ एम केहवाए अपराद छे मंत्रन उचार गुरु शिश्यने करावी शके, शिश्य गुरु ने मंत्रन उचारन करावे ए विवेक न थी, ए रीत न थी इटले आपने त्यां मरियादा चे कभी आपने आचारे बालकोने वन्द्ष जोने आपने वी जे जे शरी डंडवत प्रणाम अन केता होई ये छे बदाना कारण रिजन छे या आजे पांचमों लक्षन जे बतावे चे के वानी थी पन नमस्कार करवू वंदन करवू अन चठी वस्तू सत्य वानी थी प्रष्ण करवू आच्छो लक्षन शिष्ण अंदर होई जोई ये परिक्षित जी थी शे महा प्रभुजी बतावीर आचे के आच्छो लक्षनों थी युप शी परिक्षित जी चे न खुब सुन्दर सत्य वानी थी परिक्षित जी ये प्रश्न कर्यों ये योगियोंना परम गुरू सर्व सिद्धुशी शुक्देव जी क्या जगतमा रेवा वाडा जीवोंने अने आसन्न मृत्यु प्राणी ने शु कर्वू जोईये ये प्रभू मनुष्य माटे करणीय श्रवणीय जपनीय स्मरणीय अने भजनीय सेवा योगिय शुच्छे ए मने आप पहो सुन्दर बे प्रश्ण पुछ्या के एक तो जीवनुँ कल्यान शेमा छे अने बीजुच्छे के जेनी मृत्यु सम्मी पोहे इने शुकर्वू जोईये प्रश्ण थी भागवत नो प्रारम बधाये छे ने आ बनने प्रश्ण आपणा बध्धा माटे छे कारण के आपणे बध्धाय पोतानू आत्म कल्यान करवानू छे अने मृत्युनू सम्मीप तो आपणे बधा जयी रहा छे आ प्रश्ण साथे ज अहीं आ प्रथम स्कंध पूर्ण थाये छे आओ आ प्रथम पुष्पश्य जीना चर्णों मा समर्पित करीने द्वतिय स्कं पान की जये बीजा स्कंध परले साधन लीला शे आचारे महाप्रवोजिये साधन लीला ना त्रण प्रक्रणों सुबोधरी मा बताव्या तत्वा धानम रुद्ध्रप्रसाद मनन प्रक्रण दस अध्यायोंनों आ बीजो स्कंध छे जेनों जेवो अधिकार एन एवा साधन इस साधनोंनों निरूपण अईयां करवा माव्यों छे शुग्रेव जी कहे छे शीशुकावाच करियानेशते प्रश्न कृतो लोगहितो दृपः आत्म विट्सम्मतह कुंसाम शुर्त अव्यादिशुयप्यपरह तस्मात भारत सर्वात्मा भगवान इश्वरो हरिही शुरू तव्यकेर्कित अव्यश्च स्वर्त अव्यस्वेच्चताः वर्यानेशते प्रश्न वर्यान व अप्षरती शुक्रेवजी प्रारंब करयो वम अमृतम भी जहाँ जिन जकार दग्गता वाचक छे एम वकार अमृत भी जो रूप छे तो शुक्रेवजी अमृत लईने आवे आचे एम पन जे मरनासन पर होए तो एने अमृत जपावू जोई है ना पड़ आकेवू अमृत लईने आएवा आमृत अमर बनावे एवू अमृत न थी आ कथा अमृत जे अभय बनावी दे एवू अमृत लईने शुक्रेवजी आवे आचे एटले वकार थी प्रारंब करयो शुक्देव जी कहेचे राजन कृतो लोक हितो उन्रपह तमारो आप्रश्ण खुब सुन्दर छे अने लोक हितमा छे अने तमारी जिग्यासा छे एटले हूं तमने कथा समढ़ाविश्य कथा के लिए जिग्यासा चाहिए ए अधिकार जोईवे शुक्रेव जी कहेचे तमारी जिग्यासान लईने श्रध्धावान लभते ज्ञ्यानम कथा माटे श्रध्धा जोईए शत्यने स्विकारू इनुनाम श्युक्रधा माते जिग्यासा जो ये क्यारी कता फलरूप था जफाय चेम्याज दी गंगा जीना तर्ट पड़ म्युम्या जनक राजा श्मुद beautiful river, river, container कृई ध स्वेख्या सम्ड़ाउता अब लाड़ ये बाद हली ने बढरों हता। धनवान छे राजा छे एना माटे जा ग्यास जी कथा करें छे वो प्रचार थवाला गयो पर तो पड़ जनक आवे पचिज कथा नो प्रारंब करें लुक निंदा थवाला गिए एक दिवसनी वाद थे व्यास जी वो चमतकार करें युगागनी प्रगट करी गाम मा आग गोड़ी गोड़ी ने याँ आजा शामढवा बेठा था किता जल्दी चालो अरे जल्दी चलो जल्दी चलो आग लगगई आग लगई आग लगई औनो बदा गबडाई गबडाई नो उबा थवा लागे आगने बुजावा माटे पर जनक राजा तो एँनत्या भेखा य एवी एका ग्रता कथा मा एवी तलिनता कथा चाले छे ना जनक राजा श्रवन करे चोला बदा तो भागी ने घर जईने जुए तो कई आग नहीं पच्छीक लानी थई कि अरे आ जो आ भात ना लोकिक वात ने लिधे हमें कथा छोडी ने आवी गया जारे आवी ने जोयू तो जनक राजा एम नेम बेठा चे बदाने खबर पड़ी गई कि केम आव्यास जी आज जनक आवे पच्छी कथा नो प्रारम्ब करता हां यह जग्यास था कि एवी तल्लिंता जेन अला दिनकर दास जीनी जुओ वारता जीमा अली खान जुओ यह अले खान पर गुसाइजी कथा करता यह ने नी दिक्री कथा सांभड़ता भुसाइजी पड़ ऑवे त्यारे कथा नो प्रारमब करता यह ने त्यारे चर्चा थवा लागए आतो ला यवन नी वलानी वाट जो ना पची जुओ फिस गुसाइजी कथा करे छे ह हां पच्छी बदानों समाधान करवा माटे पच्छी एक दिए उस कधा माँ दा बेठा ता गुसाई जी पूछू के कल प्रसंद में का आयो थो तो नो बताईयो जरा तो बदा चुप कहीं बोली न सके के याद न थी आपड़ी ये वी स्थिती जे के बहु सामड़ियो कथा आओ तो केटली सामड़ी कथा सुनी सुनी पाक्या कान तो एन आवियो एवी आपड़ी स्थिती जे पूछिए के चालो बताओ सु आवियो काले जे राज वो तो याद नहीं है और कई के अलेकान तुम सुनाईयो जरा कि कृपानात आप आग्या करो तो पहले दिन से ले ससंग मा एवी पृति ए वेश्णोंनी पेला दिवस्थी लईने काल सुधिनी कथा आपने समड़ाओ मने पूरी एक एवादो आपना वचनाम्रत